हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का notification चैनल पे। indian coast guard ने दसवीं, बारहवीं और डिप्लोमा वाले छात्रों के लिए gd, डीबी और Sailor के पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली है। आइए देखते हैं इस वीडियो में फुल notification. सबसे पहले इम्पोर्टेंट नोट ये है दोस्तों कि एप्लीकेशन जो हो वो ऑनलाइन अप्लाई होगा और इसके स्टार्टिंग डेट 4 जनवरी 2022 और लास्ट डेट 14 जनवरी 2022 को है। वैकेंसी डिटेल कैटेगरी वाइज दोस्तों इस प्रकार है। gd के लिए 260, डीवी के लिए 35, Mechanical 13, इलेक्ट्रिकल 9, इलेक्ट्रॉनिक्स 5 इन Sailor Sailor पोस्ट के लिए दोस्तों टोटल पोस्ट जो है 322 पोस्ट है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया जो है दोस्तों, gd के लिए आपको twelfth pass with math and physics होना है और नाविक जो डीबी के लिए है वो टेंथ पास ओनली। यांत्रिक के लिए आपको टेंथ पास विथ डिप्लोमा होना चाहिए इलेक्ट्रिकल, Mechanical और इलेक्ट्रॉनिक्स में। एज लिमिट जो दोस्तों उसकी क्राइटेरिया कुछ ऐसा है कि मिनिमम एज 18 और मैक्सिमम एज 22 होनी है। सारे पोस्ट के लिए दोस्तों 18 से 22 उम्र वाले ही लोग भरेंगे। और रिलैक्सेशन है इसमें अपर एज में वो है एस सी एस टी के लिए 5 साल और 3 साल है O B C N C L के लिए। तो दोस्तों अप्लाई कर सकते हैं आप लोग जल्दी से। selection procedure क्या क्या है? selection procedure जो दोस्तों आपको 4 स्टेज में इसका क्लियर करना होगा। स्टेज 1 जो आपका रिटन एग्जाम है, स्टेज 2 आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा स्टेज 3 में, फिर स्टेज 4 में आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा दोस्तों। इसके बाद रिटन एग्जाम जो होने वाला है फर्स्ट स्टेज 1, उसमें देखते हैं दोस्तों कि क्या है रिटन एग्जाम का क्राइटेरिया। रिटन एग्जाम में दोस्तों 5 सेक्शन है, सेक्शन 1 टू 5। सेक्शन 1 नाविक डीवी के लिए है और सेक्शन 1 कंपलसरी है सारे पोस्ट के लिए दोस्तों। तो देखते हैं सेक्शन 1 में क्या है। सेक्शन 1 में दोस्तों 60 क्वेश्चन 60 मार्क्स का होगा और 45 मिनट टोटल समय होंगे, जिसमें 20 मैथ का क्वेश्चन होगा, 10 साइंस, 15 इंग्लिश, 5 जीके और 10 रीजनिंग का दोस्तों होगा। और 30 मार्क्स जो होगा वो जनरल कैटेगरी के लिए पास मार्क्स होगा और 27 मार्क्स होगा एस सी एस टी के लिए। सिलेबस जो होगा इसको दोस्तों क्लास 10 लेवल का होगा और ये सारे पोस्ट के लिए अप्लीकेबल है। सेक्शन 2 जो है दोस्तों वो 50 मार्क्स का होगा, 50 क्वेश्चन होंगे, 30 मिनट्स ही टाइम मिलेंगे आपको, 25 मैथ होंगे, 25 फिजिक्स होंगे, 20 मार्क्स आपको मिनिमम लाना होगा पास मार्क्स और 17 marks for S C S T के लिए। इसका सिलेबस का लेवल जो होगा दोस्तों क्लास ट्वेल्थ होगा और ये नाविक gd पोस्ट के लिए है। सेक्शन 3 को देखते हैं दोस्तों, इसमें 50 क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स होगा और 30 मिनट्स ही समय मिलेंगे। क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूशन इस प्रकार है, इसका इलेक्ट्रिकल engineering होगा और 20 मार्क्स होंगे जनरल और ओबीसी के लिए 5 मार्क्स और एससी एसटी के लिए 17 मार्क्स होंगे। सिलेबस जो होगा इसका दोस्तों डिप्लोमा लेवल इलेक्ट्रिकल engineering होगा और ये यांत्रिक इलेक्ट्रिकल पोस्ट के लिए अप्लीकेबल है दोस्तों।
और देखते हैं सेक्शन फोर। सेक्शन फोर जो है दोस्तों उसमें भी टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे, पचास मार्क्स के होंगे, तीस मिनट ही आपको समय मिलेंगे और यह इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर के लिए है दोस्तों। इसका सिलेबस जो होगा वो डिप्लोमा लेवल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर का होगा। और दोस्तों यह सेक्शन जो है वो यांत्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स पोस्ट के लिए अप्लीकेबल होगा। और देखते हैं दोस्तों सेक्शन फाइव। सेक्शन फाइव में भी दोस्तों आपको पचास क्वेश्चन, पचास मार्क्स, थर्टी मिनट ही समय मिलेगा। इसमें क्वेश्चन जो होंगे वो Mechanical engineering से होंगे। इसमें भी आपको ट्वेंटी मार्क्स मिनिमम फॉर जनरल और seventeen marks for S C S T minimum लाना होगा दोस्तों। सिलेबस जो होगा दोस्तों डिप्लोमा लेवल होगा और यह जो सेक्शन है दोस्तों यांत्रिक पोस्ट Mechanical के लिए होगा दोस्तों। अब देखते हैं स्टेज टू क्या है हमारे लिए। स्टेज टू जो दोस्तों फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। इसमें फिजिकल फिटनेस टेस्ट में आपको सोलह सौ मीटर दौड़ होगी, सात मिनट का समय होगा, ट्वेंटी स्क्वाट्स होंगे, टेन पुशअप्स होंगे दोस्तों। और इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका इनिशियल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा दोस्तों, जो कि सारे प्रोविजनल होंगे दोस्तों। इसके बाद स्टेज थ्री होगा। स्टेज थ्री में आपका फाइनल मेडिकल एग्जाम होगा जो कि I N S Chilka में होगा। और इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे और फिर उसके बाद आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट करना पड़ेगा, पुलिस वेरिफिकेशन भी आपको, रिपोर्ट भी आपको सबमिट करना पड़ेगा और उसके साथ एसोसिएटेड फॉर्म्स भी आपको सबमिट करने होंगे दोस्तों। इसके बाद स्टेज फोर होगा। स्टेज फोर उन्हीं कैंडिडेट्स के लिए होगा जो स्टेज थ्री क्लियर करके मेरिट लिस्ट में आएंगे। स्टेज फोर में दोस्तों फाइनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। यहाँ पे आपको फाइनली शॉर्टलिस्ट किया जाएगा ट्रेनिंग के लिए। ट्रेनिंग जो है दोस्तों I N S Chilka पे ही होगा। तो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में how to apply online for this form. तो दोस्तों चैनल पे बने रहिएगा नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए। Thanks for watching, thank you guys. Subscribe notification, be notified yourself.